सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों यदि आपका canara bank में अकाउंट है और आप अपनी KYC कराना चाहते हैं तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप canara bank का kycform भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आए वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं canara bank, इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं KYC अपडेशन। दोस्तों ये canara bank का KYC अपडेशन फॉर्म है। यहाँ पर जो है आपको अपनी फ़ोटो लगा लेनी है। इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं अकाउंट नंबर, यहाँ जो है आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम लिख देना है। सर्विस रिक्वायर्ड, यहाँ आपको KYC लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं आधार, यहाँ जो है आपको अपने आधार कार्ड का आधार नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। फिर आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पैन, यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। मोबाइल, यहाँ जो है आपको अपने मोबाइल नम-, मोबाइल का मोबाइल नंबर लिख देना होगा। मोबाइल नंबर लिख देने के बाद इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फादर्स नेम, यहाँ जो है आपको अपने फादर का फादर नेम लिख देना है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं मदर नेम, यहाँ जो है आपको अपने मदर का मदर नेम लिख देना है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एनुअल इनकम, आपकी जितनी एनुअल इनकम है वो यहाँ आपको लिख देनी है। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं स्पीचमैन सिग्नेचर, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। ये सारी चीज़ें भर देने के बाद आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आई हो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो, लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।